कॉंग्रस पार्टी के राष्टिये महासचिव जोती राधित सिंधिया अपने तीन दिस्वी दोरे पर असोग नगर में आये हुए हैं वैपूरे छेत्र में कारकरताओं का बूठ सम्मेलन कर रहे हैं इसी के अंतरगत मुगावली में आयोजित कारकरता बूठ सम्मेलन को संबोधित करते हुए सिंधिया का एक वीडियो सामने आया है जिसमें वैप कारकरताओं से कहते हुए दिखाई दे रहे हैं कि जिस पोलिंग बूठ पर 70% मदान या इससे अधिक कॉंगरस पार्टी के पक्ष में होगा वैप 10 लाग रुपए की रासी सांसद निदी से उस बूठ को देंगे वीडियो में सिंधिया कारकरताओं से कह रहे हैं कि वे प्रतेक विधान साबा की एसी टॉप 5 पोलिंग और इस तरह पूरे रोग साबा छेत में 40 पोलिंग को अपने सांसद निदी से 10-10 लाग रुपए देंगे उन्होंने इस पर्ष्ट किया कि एक साल में सांसद निदी में 5 करूर रुपए आता है जिसमें सेवे 4 करूर रुपए उन पोलिंग बूठ को देंगे जानी उन्तम 60 प्रिश्चत मद्दान या इससे अधिक कॉंग्रेस के पच्छ में होगा सिंजय किसी घुट्रा को अधार बनाते हुए भारती जनता पार्टी की असोग नगर जिलाई काई के मंत्री असोग पार्टी ने सुमवार को जिला निराचा नदिकारी से सिंजय के खिलाब आचार सहिंता के उनलंगन की सिकायत कर करवाई की मांग की है दस नाव रूपए प्रती पोलिल विकास के नाव पर ने अपने सांसर दिए पर दो हुए अग्दा पूरे लोग समा में 4 करोड रूपए एक साथ में सांसर दिए से 5 करोड रूपए उस 5 करोड का अस्ती परणिशन पहले बश्य नहीं सारे लॉप चारी प्रतों पूरे संसर दिए से शेट्रों ने एक रार समा में 5 करोड रूपए में से करवा दिए नहीं हमारे चेते संसर शिंद्या जी द्वारा अभी वोलिंग बूद के समिलनों में तारी कर्स्ताओं से खाग रहा है कि इस चुनाम में का सत्र पार्सन्ट से अधिक पॉट पार्टी को मिलेगे तो उस सित्रके उस गाँं के विकास के लिए वो 70 रूपए दस लाग कर देंगे कोल लिंग के विकास के लिए लेकिन चुकि आचा सेंता लागू हो चुकी है, तो इस तरह की प्रिलोगन देना आचा सेंता का उलंगा है, और इस तरह करवा ही होना चेहिए.